नमस्कार, आप देख रहे हैं सत्य हिंदी डॉट कॉम और मैं हूं प्रमोद मल्लिक। इस खबर में हम आपको बताएंगे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बारे में, लेकिन उसके पहले चर्चा करेंगे सेना की। सवाल ये है कि क्या भारतीय सेना भी पाकिस्तानी या इजरायली सेना की तरह हो जाएगी? क्या इस सेना की पहचान भी किसी धर्म विशेष या खास विचारधारा के रूप में की जाएगी? क्या भारतीय सेना के पेशेवर, धर्मनिरपेक्ष और समावेशी इमेज खतरे में है? सवाल ये उठता है कि क्या हिंदू राष्ट्र की स्थापना का सपना देखने वाले लोग अब भारतीय सेना में बड़े पैमाने पर दाखिल होने जा रहे हैं? यह सवाल महत्वपूर्ण है। यह सवाल इसलिए उठ रहे हैं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस ने अपने पहले आर्मी स्कूल की स्थापना करने का फैसला कर लिया है। इस स्कूल में बच्चों को इस तरह प्रशिक्षित किया जाएगा कि वे अधिक से अधिक तादाद में भारतीय सेना में दाखिले की परीक्षा पास कर सकेंगे और वहां प्रवेश कर सकेंगे। शिक्षा से जुड़ा आरएसएस का संगठन विद्या भारती ये स्कूल खोलेगा। पहले स्कूल को राजेंद्र सिंह उर्फ रज्जू भैया के नाम से जोड़ा जाएगा। रज्जू भैया संघ के सरसंघ चालक यानी प्रमुख थे। रज्जू भैया सैनिक विद्या मंदिर की स्थापना उत्तर प्रदेश शहर के बुलंदशहर जिले के शिकारपुर में की जाएगी। रज्जू भैया का जन्म इसी जिले में हुआ था। यह school central board of secondary education यानी सीबीएसई के तहत चलेगा। इसमें कक्षा छः से बारह तक की पढ़ाई होगी। स्कूल भवन का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है और अप्रैल के पहले काम पूरा हो जाएगा और उसके साथ ही अगले सत्र में यहाँ पढ़ाई शुरू हो जाएगी। विद्या भारती सरस्वती शिशु मंदिर के नाम से पूरे देश में लगभग तीस हज़ार स्कूल चलाता है। इसमें तीस लाख से अधिक बच्चे पढ़ते हैं, ऐसा उसका दावा है। विद्या भारती का दावा यह भी है कि इन स्कूलों में लगभग डेढ़ लाख शिक्षक हैं। ऐसे में यह सवाल स्वाभाविक है कि क्या यह पाकिस्तान और इजराइल जैसा नहीं होने जा रहा है? जनरल जियाउल हक के समय तक तो पाकिस्तानी सेना का इस्लामीकरण नहीं हुआ था, लेकिन उनके समय में जो हज़ारों की तादाद में मदरसे खुले और वहाँ से निकले लाखों बच्चे पाकिस्तान में अलग अलग जगहों पर जिस तरह काबिज हो गए, उसका असर पाकिस्तानी सेना पर भी पड़ा। मदरसे से निकले ये बच्चे पाकिस्तानी सेना में बड़े पैमाने पर आए और पाकिस्तानी सेना पर इस्लाम का रंग चढ़ने लगा। आज पाकिस्तानी सेना पूरी तरह इस्लामी सेना बन चुकी है।
इस्राएली सेना का हाल तो इससे भी अलग है, वह तो यहूदियों की सेना शुरू से रही है। हालांकि उस सेना में यानी इसराइल की सेना में ऐसे लोग हैं जो किसी यहूदी स्कूल से नहीं आए हैं, वो साधारण स्कूलों से हैं, लेकिन वो इसराइल पर यहूदियों के वर्चस्व के हिमायती हैं। इस सेना में कहने को तो फ़लस्तीनी अरबी मूल के लोग भी हैं, मुसलमान भी हैं, लेकिन उनकी संख्या नगण्य है। तो इसराइली सेना पूरी तरह यहूदी सेना है। उसका एक कारण यह भी है कि वहाँ सेना में भर्ती होना और उसकी नौकरी करना कंपलसरी है, ज़रूरी है, उसके बिना विश्वविद्यालय की डिग्री नहीं मिलती है। सवाल फिर वहीं पहुंचता है कि क्या भारत की सेना भी इसराइली सेना की तरह हो जाएगी? क्या यहाँ भी हिंदू राष्ट्र की स्थापना का सपना देखने वाले लोग सेना में काबिज हो जाएंगे? इन सवालों का जवाब अभी शायद न मिले, लेकिन हमें नज़र रखनी पड़ेगी। आप देख रहे हैं सत्य हिंदी डॉट कॉम। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें, हमारे ट्विटर अकाउंट को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। देखते रहें सत्य हिंदी डॉट कॉम। धन्यवाद।
सत्य हिंदी के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।